तो फिर से स्वागत है हमारी इस नई वीडियो में। दोस्तों मैं हूं अजमेर, आप देख रहे हैं me Sona mobile repairing YouTube channel. देख लीजिए दोस्तों, मेरे पास एक jio का f220b mobile है और इस पे इस पे जो प्रॉब्लम है वो नेटवर्क रनिंग का प्रॉब्लम, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आपके फ़ोन पर जो नेटवर्क रनिंग कर रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को किस तरह से सोल्व कर सकते हैं, मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको जो है नेटवर्क running problem phone पर जो आपको सबसे पहले स्टार एच, ठीक है, जीरो और सिक्स और एच, ये दाब के आपको जो ये वाला नंबर को जांच करना है पहले। अगर आपका I M E I number अगर आपका बता रहा है फ़ोन पर तो आपका फ़ोन पर जो है network IC का प्रॉब्लम है। और अगर आपका फ़ोन पर जो है I M E I number अगर ब्लैंक कर रहा है या फिर नहीं दिखा रहा है, शो नहीं कर रहा है, तो आपको इसमें जो है सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम है। आपको सॉफ्टवेयर से जो है I M I number जो है चढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए देख लीजिए दोस्तों, हमारा फ़ोन पर जो है I M E I number जो है बिल्कुल सही बता रहा है। तो इस फ़ोन पर पहले हम देखते हैं कि अगर IC का प्रॉब्लम है या फिर कुछ और प्रॉब्लम है। तो मैं आपको फ़ोन खोलने के बाद ही बता पाऊँगा दोस्तों, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम जो है दो ही प्रकार से होता है, एक सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम से होता है और एक हार्डवेयर का प्रॉब्लम से। तो इस फ़ोन पर जो है हमको लग रहा है ऐसे कि हार्डवेयर प्रॉब्लम है। सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम में क्या होता है दोस्तों कि आपका जो I M E I number जो है वो ब्लैंक दिखाता है। कभी कभी आप फिर दोबारा चेक करते हैं तो फिर कभी आ भी जाता है, शो भी कर देता है, और फिर आप दोबारा काट के चेक करते हैं तो फिर वो ब्लैंक दिखाता है। तो ऐसे प्रॉब्लम में आपको सॉफ्टवेयर डाल के ही ठीक करना पड़ता है। तो इसमें I M I number बिल्कुल सही दिखा रहा है। तो सबसे पहले देख लीजिए, आपको ये वाला कनेक्शन को आपको चेक कर लेना है कि आपका जो नेटवर्क एंटीना का पॉइंट है बिल्कुल यहाँ तक आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले एक बार हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं दोस्तों। आपको जो बीच वाला जो आपका जीएसएम वाला पॉइंट है दोस्तों, वहाँ से आपको जो यहाँ पर एक जो पॉइंट आपको दिख रहा होगा, एक आपका फ्यूज़ दिख रहा होगा टोटल आपको वहाँ पे, जैसे कि मैं आपको आइकन पे दिखाया हूँ, बिल्कुल आपको मैं परफेक्ट तरीके से दिखाया हूँ, ठीक है। आपको उस तरह से जांच कर लेना है कि हमारा जो जो कनेक्शन है, जो वैल्यू है हमारा जो यहाँ तक आ रहा है या फिर नहीं आ रहा, हमारा सप्लाई यहाँ तक आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो हमारा बिल्कुल सप्लाई यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों रेटिंग कर रहा है। तो देख लीजिए यहाँ तक बिल्कुल हमारा जो सप्लाई है बिल्कुल सही है। तो इसमें प्रॉब्लम है दोस्तों हमारा network IC का। अब हमको जो है network IC को चेंज करना पड़ेगा। तो network IC change करने से पहले आपको कीपैड का जो हमारा जो कीपैड का स्टिकर होता है उसको आपको निकाल लेना है, आपको सिम को भी निकाल लेना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ को आपको निकाल लेना है क्योंकि हीट लगने की वजह से ये चीज़ ख़राब भी हो सकता है। तो देख लीजिए दोस्तों, आपको ब्लोअर मशीन की मदद से ये वाला IC को निकाल लेना है। तो देख लीजिए यहाँ पे मैं पेस्ट थोड़ा सा लगा लेता हूँ। और पेस्ट लगाने का फ़ायदा ये होता है कि हमारा जो IC का अंदर का जो बॉयल्स होते हैं, पॉइंट होते हैं, प्रिंट, वो, वो जो है कभी कभार जो है जड़ से उखड़ जाता है। तो ऐसे अगर हो जाता है दोस्तों तो आपका फ़ोन समझ लीजिए ज़िंदगी भर के लिए डेट हो चुका है। तो ऐसा आपको नहीं करना है, आपको पेस्ट लगा लेना है और आपको हिट करना है फ़ोन को, यानी IC को हिट करना है। तो आपका जो IC ऑटोमेटिकली ऊपर खुल जाएगा और आप आसानी से चिमटे की मदद से उसको निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर जो IC को एक बार री हॉट किया हूँ। तो सबसे पहले आपको री हॉट करके देख लेना है दोस्तों। कभी कभार IC जो है वो लूज हो, लूज होता है कनेक्शन हमारा IC के अंदर।
तो भी ऐसा प्रॉब्लम आता है हमारे फ़ोन पर। तो मैं यहाँ पर जो IC को एक बार रिबॉल किया हूँ, रिहॉट किया हूँ, तो आपको भी थोड़ा सा एक बार हीट लगा लेना अच्छी तरीके से। और हीट लगाने के बाद आपको एक बार क्लीन कर लेना है पेट्रोल या फिर थिनर की मदद से, और आपको सिम डाल के एक बार चेक कर लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, मैं यहाँ पर सिम डाल के एक बार चेक कर रहा हूँ। सबसे पहले IC को जो आपको खोलना नहीं है, ठीक है, आपको IC को सबसे पहले खोलना नहीं है, एक बार आपको रिहोट करना है, गर्म करना है, ब्लोअर मशीन की मदद से हीट मारना है। और हीट मारने के बाद आपको एक बार चेक कर लेना था। यहाँ पर मैं थोड़ा सा वीडियो को फास्ट किया हूँ दोस्तों, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है। तो देख लीजिए यहाँ पर jio फ़ोन खोलने में थोड़ा सा समय लग जाता है, तो फिर भी मैं यहाँ पे वीडियो थोड़ा सा फास्ट किया हूँ। आपको ऐसा लग रहा होगा यार jio फ़ोन तो बहुत ही जल्दी खुल खुल चुका है, स्विच ऑन हो चुका है फ़ोन। तो ऐसा बात नहीं है दोस्तों, वीडियो को जो है फास्ट किया जाता है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा फास्ट किया हूँ, क्योंकि एक वीडियो बहुत काफ़ी लंबा हो जाता है, उसको एडिट करने करके जो है मैं आपको छोटी वीडियो बना के समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो देख लीजिए फिर हमारा जो प्रॉब्लम है जो जो का त्यो है दोस्तों, देख लीजिए हमारा जो प्रॉब्लम है वो जैसे का वैसे ही यहाँ पे दिखा रहा है, नेटवर्क रनिंग कर रहा है। तो हमारा प्रॉब्लम अभी तक सोल्व हुआ नहीं है। तो फिर से मैं फ़ोन को एक बार खोल लेता हूँ दोस्तों, और खोल लेने के बाद जो है इस बार मैं IC को निकालने वाला हूँ और वहाँ पर दूसरा IC लगाने वाला हूँ। तो आप किस तरह से फ़ोन का जो IC को चेंज कर सकते हैं, तो इस वीडियो को आप देख के जब प्रॉपर सीख सकते हैं। अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं, और अगर आपको व्हाट्सअप नंबर चाहिए तो आपका आपको जो है व्हाट्सअप नंबर चैनल अबाउट पर मिल जाएगा, आप डायरेक्ट हमको जो है कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सअप पे भी। तो मैं आपका जो कमेंट है उसको जो है रिप्लाई देने की कोशिश ज़रूर करूँगा। तो यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, ये वाला IC को आपको निकाल लेना है। ये हमारा जो है network IC है। ये IC अगर ख़राब हो जाता है हमारे फ़ोन का तो नेटवर्क का जो प्रॉब्लम है वो आता रहता है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा नेटवर्क रनिंग कर रहा है, तो ये हमारे फ़ोन पर जो नेटवर्क ही नहीं आ रहा है। तो नेटवर्क अगर नेटवर्क अगर आपके फ़ोन पर नहीं आ रहा है तो आपको ये IC को चेंज करना पड़ेगा, और चेंज करने से पहले आपको IC एक बार रिहोट करके देख लेना, जैसे कि मैं आपको इस वीडियो में बताया हूँ, ठीक है। तो देख लीजिए कुछ इसी प्रकार का network IC होता है। इसमें बहुत छोटे छोटे बॉल्स होते हैं जो किसी का आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो एक बॉल बॉल्स दूसरे बॉल से जो है शॉर्ट नहीं होना चाहिए। अगर शॉर्ट हो जाता है तो आपका फ़ोन चालू भी नहीं हो नहीं हो मतलब हो सकता है, ठीक है। आपका फ़ोन जो है चालू नहीं भी हो सकता, क्योंकि IC शॉर्ट होने से जो है फ़ोन भी कभी-कभी शॉर्ट हो जाता है, पूरा बिल्कुल फुल शॉर्ट हो जाता है। तो यहाँ पर कुछ IC आपको यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ। ये IC आपको मार्केट में अवेलेबल मिल जाता है। तो ये वाला जो network IC है दोस्तों, सिर्फ jio फ़ोन पे ही नहीं बल्कि ओप्पो और वीवो को भी कई एक मॉडल पे लगाया जाता है IC, ठीक है। ओप्पो और वीवो वीवो वाला जो फ़ोन होता है बहुत सारे मॉडल में ये वाला IC लगता है, जो कि ये IC सिर्फ jio पे नहीं लगता है। शायद आपको ये चीज़ की भी जानकारी मिल गई होगी। तो देख लीजिए दोस्तों, ये आप वीवो ओप्पो फ़ोन पे भी जो है इस network IC को जो लगा सकते हैं।
ये ओनली jio Phone के लिए नहीं बना है, वो दो तीन चार पाँच मॉडल पे IC जो है लगाया जाता है, network IC. तो देख लीजिए मेरे पास एक network IC है जो कि मैं मार्केट से ही ख़रीदा हूँ। मेरे पास टोटल पाँच IC था, तो ये दूसरा बार मैं इस फ़ोन पर लगा रहा हूँ, jio Phone पे ही मैं लगाया था इससे पहले भी। तो शायद वो वीडियो मैं आप लोगों तक पहुँचा नहीं पाया था क्योंकि मैं वीडियो शूट नहीं करता था उस वक्त। उस वक्त जो है मैं यूट्यूब पे वीडियो नहीं बना रहा था, ठीक है। तो देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर मैं ये वाला IC आपको चेंज करके दिखाने वाला हूँ। तो देख लीजिए यहाँ पर मैं आपको जो है हर बॉल्स को जो है अच्छे तरीके से आपको रिसोल्डर कर लेना है दोस्तों। आपको अच्छे तरीके से चेक कर लेना है कि आपका जो पॉइंट है पीसीबी में जितने भी पॉइंट आपको यहाँ पर दिख रहा होगा IC के नीचे में, वो सारा पॉइंट बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, बिल्कुल एकदम फ्रेश होना चाहिए, कहीं पे भी कुछ शॉर्ट नहीं होना चाहिए। तभी आपका जो network IC है तो आपका IC वर्क करेगा, अच्छे तरीके से काम करेगा। अगर आप ऐसे ही लगा देते हैं, नज़रअंदाज कर देते हैं, तो आपका फ़ोन जो है वो डेड भी हो सकता है, आपका फ़ोन जो है वो स्विच ऑन नहीं भी हो सकता है, क्योंकि IC शॉर्ट होने से कभी कभार जो है फ़ोन स्विच ऑन भी नहीं होता और हमारा जो नेटवर्क वो भी नहीं आएगा, कुछ होगा नहीं, ठीक है। तो इसलिए आपको सारी चीज़ को ध्यान में रखते हुए सारी चीज़ को आपको अच्छे तरीके से लगा लेना है। तो यहाँ पर मैं आपको लगा कर अभी दिखाने वाला हूँ, बिल्कुल फ्रेश, बिल्कुल कंपनी जैसे देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर लग चुका है। मैं आपको अच्छे तरीके से एक बार जूम करके दिखाने वाला हूँ यहाँ पर कि मैं किस तरह से IC लगाया हूँ यहाँ पर, और आपको यहाँ पर जो है क्लीन कर लेना है। तो देख लीजिए दोस्तों, बिल्कुल एकदम ऐसा लग रहा है कि IC इसका चेंज ही नहीं हुआ है, ठीक है। बिल्कुल आसान है, अगर आप IC नॉर्मल ऐसे लगाते तो IC अपने जगह पे खुद ही बैठ जाता है जब उसको आप हीट करते हैं तो। तो शायद आपको देखने में भारी लग रहा है, तो वैसा बात नहीं है। अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं IC लगाने का काम अगर आप करना चाहते हैं तो एक ख़राब फ़ोन लीजिए, एक डेड फ़ोन। तो देख लीजिए हमारा फ़ोन का जो वैल्यू है वो शो कर रहा है, हमारा फ़ोन बिल्कुल भी शॉर्ट नहीं हुआ है IC लगाते वक्त। मैं यहाँ पे मल्टीमीटर में दिखा रहा हूँ। और हाँ, मैं आपको एक चीज़ बता रहा था दोस्तों, अगर आप IC लगाना चाहते हैं तो आप एक ख़राब फ़ोन ले लीजिए, उसको खोलिए, उसका फ़ोन पे जो है बहुत सारे IC होते हैं, नेटवर्क होते हैं, फ्लैश IC होते हैं, सीपीयू होते हैं, हमारा पावर IC भी होता है, सारा कुछ जो है आप खोल के दोबारा से लगा लगा के जो है आप, आप जो है मतलब <clears throat> अच्छे तरीके से जो है बिल्कुल आप परफेक्ट तरीके से IC लगाना सीख सकते हैं, जो कि मैं भी पहले वैसा ही कर रहा था दोस्तों। एक ख़राब फ़ोन मैंने ले लिया, लेने के बाद मैं IC को खोला, फिर से लगाया, फिर से खोला, फिर से लगाया। तो इस तरह से जो प्रैक्टिस करते करते आप IC लगाना जो है आसानी से सीख जाएंगे, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं है। जो कि ये मेरे गुरु का ये सिखा हुआ है, जहाँ मैं मोबाइल रिपेयरिंग का काम सीखा था, तो वैसे ही किया जाता है। आपको जो काम बिल्कुल फ्रेश करना है। और मोबाइल फ़ोन पे जो काम होता है सबसे ख़तरनाक वो जम्पर करने का काम होता है दोस्तों। छोटे छोटे पॉइंट्स में आपको जम्पर करना होता है, तो वो भी आपको सीखना बहुत ज़रूरी होता है। तो वो भी आप आसानी से सीख सकते हैं। ख़राब फ़ोन ले लीजिए और लेने के बाद उसमें आप जम्पर बार बार करते जाइए, करते जाइए, आपको जो है हैबिट हो जाएगा। शायद आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत ही अच्छा लगा हो तो एक लाइक करना, शेयर करना। तो देख लीजिए दोस्तों, अभी तक हमारा प्रॉब्लम सोल्व हुआ नहीं है।
फिर से वही प्रॉब्लम, शायद हमारा जो IC है वो सही तरीके से बैठा नहीं है हमारे पॉइंट पर। तो एक बार हम फिर से एक बार हिट करेंगे वही IC को, ठीक है। उस वाले IC को मैं यहाँ पर एक बार हिट करेंगे, क्योंकि हमारा जो IC है वो शायद परफेक्ट तरीके से बैठा नहीं होगा, एक पॉइंट दूसरे पॉइंट से शायद कनेक्ट नहीं हुआ होगा। IC आपको अच्छे तरीके से लगाना है ताकि आपका जो जो network IC है या फिर आप कोई भी IC लगाते हैं, फ्लैश IC लगाते हैं, फिर CPU लगाते हैं, कुछ भी अगर आप लगाते हैं तो आपका IC का जो पॉइंट होता है वो सारा पॉइंट जो आपका PCB का जो पॉइंट है उससे कनेक्ट होना चाहिए, तभी आपका प्रॉपर जो है काम करेगा आपके फ़ोन पे IC, ठीक है। तो देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर मैं फिर से हिट लगा दिया हूँ और लगाने के बाद जो है देख लीजिए यहाँ पर मैं लगाने के बाद जो है फ़ोन को एक बार चालू करके देखते हैं। PCB थोड़ा सा यहाँ पर गर्म है तो ठंडा करने का थोड़ा सा इंतज़ार करते हैं यहाँ पर। और मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया दोस्तों, अगर आपका मन में कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर आप हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर आपको चैनल अबाउट पर मिल जाएगा। तो देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर मैं इसको फिर से एक बार थोड़ा सा क्लीन कर लेता हूँ क्योंकि पेस्ट काफ़ी ज़्यादा लग चुका है यहाँ पर। देख लीजिए, और चलिए इस बार फ़ोन को चालू करके देखते हैं कि हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुआ या फिर नहीं हुआ है। तो चलिए सबसे पहले हम सिम को जो है डाल लेते हैं और सिम डालने के बाद मैं यहाँ पे बैटरी भी डाल लेते हैं। और बैटरी डालने के बाद दोस्तों मैं यहाँ पर इसको जो लगा के दिखाने वाला हूँ बैटरी को, और चालू करके भी आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ बिल्कुल फेस टू फेस। और मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया दोस्तों, अभी तक आपने हमारे व्लॉग्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। उस चैनल का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर आप उस चैनल को चेकआउट कर सकते हैं। तो देख लीजिए दोस्तों, फ़ोन थोड़ा सा खुलने में यहाँ पे समय लग जाता है jio फ़ोन, फिर भी मैं थोड़ा सा वीडियो यहाँ पर फास्ट किया हूँ, ठीक है। इस बार उम्मीद करता हूँ कि हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका होगा। तो देखते हैं एल टी वोल्टी नेटवर्क कुछ भी आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। अगर आपका IC काम नहीं कर रहा है तो आपको दूसरा IC एक बार आप लगा लगा लेना है दोस्तों। जैसे मैं यहाँ पे दूसरा IC जो है बिल्कुल न्यू IC यहाँ पे लगा चुका हूँ, ठीक है। तो देखते हैं, फ़ोन थोड़ा सा खुलने में समय लगता है jio फ़ोन, आपको तो मालूम ही होगा। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को भी लाइक कर लेना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने दोस्तों तक, ताकि वो भी कुछ सीख पाए। देख लीजिए दोस्तों, हमारे फ़ोन पे jio फोर जी लिखा हुआ आ भी चुका है, नेटवर्क भी हमारे फ़ोन पे जो नेटवर्क भी आ चुका है दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, और एल टी भी आ चुका है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आएगी, तो एक लाइक जरूर करना। तो चलिए मिलते हैं।